ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah मिशन छत्तीसगढ़ पर हैं। amit shah raipur पहुंच चुके हैं। रायपुर एयरपोर्ट पर सीएम विष्णुदेव साय और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंह देव ने उनका स्वागत किया है। एयरपोर्ट से सीधा amit shah बीजेपी प्रदेश कार्यालय कुशाभाऊ ठाकरे परिसर पहुंचे हैं और आज मुख्यमंत्री समेत चुनिंदा नेताओं के साथ मीटिंग करेंगे। इसके अलावा कांकेर में सभा को संबोधित भी करेंगे। ये तस्वीरें आपके सामने हैं। amit shah पहुंच चुके हैं रायपुर और यहां पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंह देव ने उनका कुछ इस तरह से स्वागत किया है और सीधा एयरपोर्ट से केंद्रीय गृह मंत्री amit shah पहुंचे हैं बीजेपी के प्रदेश कार्यालय में कुशाभाऊ ठाकरे में, और वहां पर आज कुछ लोगों के साथ मीटिंग करनी है जिसमें मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी शामिल हैं।
बिल्कुल, इसी के साथ आज कांकेर में भी चुनावी जनसभा को संबोधित करने वाले हैं amit shah और रात्रि विश्राम रायपुर में ही किया केंद्रीय गृह मंत्री ने और उसके बाद आज पहले मीटिंग होगी, कुछ चुनिंदा लोगों के साथ बैठक करेंगे और उसके बाद कांकेर में एक बड़ी जनसभा को संबोधित करने वाले। तो मिशन 11 के तहत बीजेपी आगे बढ़ रही है और इसी कड़ी में amit shah लगातार छत्तीसगढ़ के दौरे पर भी आ रहे हैं।
जी मीडिया संवाददाता राजेश निषाद रायपुर से इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। राजेश, amit shah का आज क्या क्या कार्यक्रम है बताइएगा और कौन सी लोकसभा सीट को साधेंगे आज?
बिल्कुल निश्चित तौर पे देखिए, केंद्रीय गृह मंत्री amit shah कल देर रात 9 बजे के आसपास वो छत्तीसगढ़ पहुंचे हैं। वहां से वो सीधे कुशाभाऊ ठाकरे पहुंचे। वहां जो दिग्गज जो बीजेपी के जो नेता हैं प्रदेश के, चाहे प्रदेश अध्यक्ष हों या इसके अलावा संगठन के तमाम जो पदाधिकारी हों, उनसे वो देर रात तक वो मुलाकात किए। उसके बाद यदि आज की हम बात करें तो आज देखिए महत्वपूर्ण रूप से कांकेर लोकसभा क्षेत्र पर आज केंद्रीय गृह मंत्री amit shah का दौरा रहेगा। और सीधे तौर पर देखिए कांग्रेस के ऊपर हमला बोलते हुए केंद्रीय गृह मंत्री amit shah नजर आएंगे। इसके साथ साथ नक्सलवाद को लेकर के भी केंद्रीय गृह मंत्री का उद्बोधन जरूर रहेगा। क्योंकि देखिए केंद्रीय गृह मंत्री उसी जिले के दौरे पे है जहां अभी हाल ही में सुरक्षा बल के जवानों को एक बड़ी सफलता मिली थी। 29 नक्सलियों को जवानों ने मार गिराया था। तो उस कांकेर जिले पे कहीं ना कहीं आज केंद्रीय गृह मंत्री amit shah का संबोधन रहेगा और एक बड़ी जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री नजर आएंगे। जी।
ठीक है राजेश, आप amit shah के कार्यक्रम पर नजर बनाकर रखिए, लौटेंगे आपके पास और फिलहाल आप भी बने रहिए हमारे साथ, अन्य खबरों पर भी आपसे जानकारी लेंगे। तो केंद्रीय गृह मंत्री amit shah आज कांकेर के दौरे पर जाने वाले हैं, जहां पर कहा जा रहा है कि नक्सलवाद पर बड़ा प्रहार और उनके संबोधन में कई चीजों का जिक्र भी होगा, जिसको देखना बेहद महत्वपूर्ण होगा।